दोस्तों बॉलिवूड के हालत तो पहले से ही खराब थी और गहराईया फिल्म ने तो और भी स्तिति को खराब कर दिया है दरसल बॉलिवूड अभी नेतरी दीपिका पादुकोड की गहराईया ग्यारा परवरी को OTT प्लैटफॉर्म पर रिलीज हो चुकी है फिल्म में दीपिका के अलावा सिध्धान चतुरवेदी और अनन्या पांडे भी लीड रोल में है फिल्म को जिस जिस ने भी देखा है वो बॉलिवूड की सोच पर दीपिका के कैरेक्टर पर बस थूथू किये जा रहा है यहां तक की फिल्म क्रिटिक क्यार के उर्फ कमाल आरखान ने फिल्म का रिव्यू करते हुए इससे सॉफ्ट पॉन करार दे दिया इतना है नहीं क्यार के ने दीपिका पादुकूर को ऐसी एक्स की मलिका और करन जोहर को ऐसी एक्स का देवता तक बता दिया वहीं कंगना रनौत ने फिल्म देखने के बाद करन जोहर और दीपिका पादुकूर की इज़त ही उतार दी कुल मिलाकर गहराईया फिल्म को लेकर बॉलिवूड में कोई भी एक राय नहीं है फिल्म को लेकर सबकी अलग-अलग ओपिनियन है वहीं इसके अलावा बॉलिवूड से ही दूसरी खबर ये है कि सोनम कपूर को सरे आम पंजाब के नेता से भयंकर लतार मिली है तो बॉलिवूड की इन दोना ही खबरों को विस्तार से बताते हैं आप भी वीडियो को लाइक और शेयर कर अपना प्यार और सपोर्ट दिखाएं और कमेंट करके अपनी बात अपनी राइस जरूर रखें चैनल को सब्सक्राइब कर चैनल के साथ जुड़कर हमारी आवास बने तो पहले बात गहराईया की तो क्यारके ने करन जोहरा और दीपिखा पादु कोड को लेकर कापई कुछ कह दिया क्यारके ने लिखा इन लोगों ने फिल्म को हिंदुस्तान के 0.001% लोगों को ध्यान में रखकर बनाया है ये वो प्राणी हैं जो कि हिंदुस्तान के बड़े बड़े शेरों जैसे दिली, मुंबई और कोलकुता में पाये जाते हैं इन लोगों को तलाक होने के बाद बीवी से प्यार होता है ये वो लोग हैं जो किसी भी लड़की के साथ आठ से दस साल तक लिविन में रहते हैं खुब घपा घप करने के बाद उसे छोड़ देते हैं ऐसे लोग अपनी पार्टियों में बीवी और गर्ल प्रिंट की अदला बदली तक करते हैं इन लोगों की जिंदगी सिर्फ तीन चीजों के इर्दगिर्द घुमती हैं वो है पैसा, नशा और घपा घप क्यार के ने आगे कहा दीपिका पादु को और क्या दिखाना चाहती है कि गरीब बॉइफरेंग को छोड़कर अमीर को पकड़ लो जैसे कि दीपिका ने अपनी खुद की जिंदगी में किया कभी मालिया के बेटे को तो कभी रणबीर कपूर को और शादी केसी और से ही की वहीं करन जोहर के लिए क्यार के ने लिखा ये भारत की 50% आबादी को बरबाद करके छोड़ेगा युवाओं को तबाह करने का ठेका करन जोहर ने ले रखा है अब क्यार के कि ये ट्वीट्स सोशल मीडिया पर वाइरल हो गए है यकीनन इन ट्वीट्स को देखने के बाद दिपिका पादुकूर को अपना मूह तक छिपाना पर सकता है वहीं कंगना रनौत ने भी गहराईया फिल्म को लेकर अपना ओपिनियन रखा है एक्ट्रिस ने इस फिल्म को बनाने वालों को बुरी तरह लताड़ा है और कहा है कि इस फिल्म के तुलना पॉर्नोग्राफिस से करनी चाहिए कंगना ने इंस्ट्रेग्राम पर फिल्म को लेकर जबर्दस्त का ठाक्ष किया कंगना ने कहा मैं भी इसी पीड़ी क्यों हूँ मैं इस तरह के रोमेंस को समझती हूँ मगर पीड़ी नए जमाने और शैरी कल्चर के नाम पर फिल्म के रूप में कच्रा बेचना बंद कर दो बुरी फिल्में बुरी फिल्में ही है कोई भी स्किन शो या पॉर्नोग्राफिस से नहीं बचा सकती ऐसी फिल्म बनाने से बॉलिवूड और भी परबाद हो जाएगा तो कुल मिलाकर गहराईया को लेकर ना तो बॉलिवूड में और ना ही दर्शकों में किसी भी तरह का क्रेज है OTT प्लेटफॉर्म पर भी फिल्म को कोई खास रिस्पॉंस नहीं मिलाए तर्शकों का कहना है कि अगर उन्हें यही सब देखना है तो ऐसा कंटेंटों कहीं और भी देखा जा सकता है वहीं बात सोनम कपूर की करें तो सोनम कपूर ने हाली में हिजाब विवाद मामले में अपने इंस्टा पर एक स्टोरी शेर की थी जिसमें सोनम ने सिख पगड़ी पहने और हिजाब वाली महिला की पोटो शेर की और लिखा कि अगर सिख की पगड़ी चॉइस हो सकती है तो हिजाब क्यों नहीं अब सोनम कपूर अपनी पोस्ट पर बुरी तरे ट्रोल हो गए आखिरकार सोनम को ये पोस्ट हाथवाट डिलीट भी करनी पड़ी पंजाब के एक नेता ने तो सोनम कपूर को दो धर्मों को आपस में लड़ाने वाली तक बता दिया जी हाँ मंजिंदर सिंग किस रसा ने सोनम कपूर की इस पोस्ट को शेर कर जवाब में लिखा दस्तार या दस्तियार का अर्थ है भगवान का हाथ ये कोई विकल्प नहीं है बलकि श्री गुरु गोबिन सिंग का आशिरवाद है और सिखों के पहचान का एक अभिन्न अंग है इस संदर्ब में दस्तार और हिजाब की तुल ना करना बिल्कुल गलत है बीजेपी नेता ने सोनम कपूर को लतार लगाते हुए कहा सोनम ने बहुती विवादित पोस्ट इंस्टाग्राम पर शेयर किया है पहले तुम्हें सोनम कपूर से ये कहना चाहूंगा कि इस तरह की विवादित पोस्ट डालना बंद कर दो ऐसी पोस्ते दो धर्मों को आपस में लड़ाना बंद कर दो ये बिलकुल गलत है मनजिंदर सिंग सिरसा ने आगे कहा आपका हिजाब की तुलना पगड़ी से करना कत्ता ही जायस नहीं है सबी धर्मों की अपनी मान्यताएं है ये मानेता हैं कायम भी रहनी चाहिए लेकिन इस तरह जान बूझकर आपने जो किया है मैं उसकी कड़े शब्दों में निंदा करता हूँ मैं सोनम से कहना चाहता हूँ कि तुम्हारा काम फिल्म में कलाकारी करना है और तुम बस वही काम करो हमारे काम में टांग मत लगाओ अब सोनम कपूर बुरी तरह ट्रोल हो गई बिना सोचे समझे किसी भी मामल में कूत पढ़ने की वैसे भी सोनम कपूर की पुरानी आदत है मगर इस पार सोनम ने महा बेज़ती जहलते हुए अपनी पोस्ट को तुरंट डिलीट कर दिया तो आपका करन जोहर और दिपिका पादुकोर की गहराईयां पर क्या कहना है दोस्तों क्या वाकई में ये फिल्म रिष्टों की जटिलता को दिखा रही है या फिर यूवा पिड़ी को बर्बाद करने का काम कर रही है और मिनिस्टर्स भारत देश को दिन दिन बहुत रूचा ले गए और आज हम खुश हाल है श्रद्धे नरेंडर भाई को हमारी सरकार हमारी जनता को मेरा श्रत श्रत प्रणाव यह सब मैं एहने के बाद भगवद जीता में भगवान स्री कुछने एक उनकी श्रोक है उनका जो मैं सुना भी जा रही हूं यदा यदा ही धर्मस्या ग्रानिर भोति भारत अप्रित्तानम धर्मस्या तदात्मानम शुजाम्यां परित्राणाय सादूरा मिलाशायक दुष्कृतान धर्मसंस्था पनार्थायक संभवामी यूगे यूगे बागाओन स्री जोटे शुदे यूगे यूगे बागवान स्üllे कुष्क्ष्कन भी कहाल और वो हमेशा हमारे साथ रहें आज भी साथ हैं और आदे भी साथ रहेंगे यही मुझी उश्वा से मैं आप सब को प्रणाम करती हूँ और आज्या लेती हूँ करने यह ले आजड़ों करें भी साथ दून। प्राइ।